एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे openlionacademy चैनल पे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम करंट अफेयर सेशन में डिस्कस करने जा रहे हैं इम्पोर्टेंट वर्ल्ड रिपोर्ट और इंडेक्सों के बारे में। इसमें क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों कि हम जो October टू टिल नाउ तक जितने भी इंडेक्स पब्लिश्ड हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें हमें क्या डिस्कस करना है? नंबर वन कि भाई उसे कौन रिलीज करता है, नंबर टू इंडिया की पोजीशन क्या है उसमें, और नंबर थ्री वो इंडेक्स क्या है और क्या कहना चाह रहा है। बस हमें तीन बातों का ध्यान रखना है और किसी भी एग्जाम में या किसी भी टाइप का कोई भी एग्जाम हो उसमें इन तीन चीज़ों से बाहर पूछा भी नहीं जाता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, स्टार्ट करते हैं लेक्चर। मेरे प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड इनक्वालिटी रिपोर्ट 2022। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये कहाँ बनाई जाती है? ये बनाई जाती है the world, world inequality lab में। तो भाई इसको रिलीज कौन करता है? इसको रिलीज करता है मेरे प्यारे दोस्तों the Paris school of economics. इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों, ये अब कब रिलीज की गई थी? ये रिलीज की गई थी मेरे भाई, मेरे प्यारे दोस्तों, दिसंबर में रिलीज की गई थी ये। तो जो ये रिपोर्ट रिलीज की थी, क्या होता है इसमें, क्या फाइंड आउट करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? इसमें फाइंड आउट करते हैं कि भाई कोई भी कंट्री, कोई भी कंट्री वर्ल्ड में अपनी इनकम को और वेल्थ को किस तरह से पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूट करती है। मतलब कि क्या कहना चाह रहा है कि फाइंड आउट फाइंड आउट करती है how a country income and wealth are distributed. क्या डिस्ट्रीब्यूटेड, जिसमें ये बात करेगा कि भाई किसी भी देश की पोजीशन या फाइनेंशियल हालत है जो, उसका इम्पैक्ट पब्लिक पे क्या पड़ता है। जैसे कि देखो, जो इंडिया की है ना टेन परसेंट, जो टेन परसेंट इंडियन कैप्चर कर रहे हैं fifty seven percent of the national income. कितनी बड़ी बात है क्या ना। और जो, जो लास्ट के है ना, जो नीचे के फिफ्टी परसेंट है, वो केवल कितने कर रहे हैं, थर्टी परसेंट, थर्टीन परसेंट मतलब तेरह परसेंट कर रहे हैं ओनली मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है ना। तो इंडिया की इतनी बुरी कंडीशन है इस इंडेक्स में। इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों जो यूरोप की कंट्रियां हैं, यूरोप की, उनकी स्थिति बहुत अच्छी है। उसके बाद जो अपनी आती है ना एम ई एन ए यानी Middle East, Middle East and North Africa वाली कंपनी, कंट्री है, जो उनका सबसे, सबसे वर्स्ट कंडीशन है कि टेन परसेंट लोग ही ना, टेन परसेंट लोग फिफ्टी एट परसेंट वेल्थ अपने पास रखते हैं, ठीक है ना। और ओवरऑल क्या व्यू आया है इस रिपोर्ट का, और ओवरऑल व्यू ये है कि जो दस परसेंट पॉपुलेशन है ना वर्ल्ड की, दस परसेंट पॉपुलेशन वो ना फिफ्टी टू परसेंट वेल्थ लेती है, और जो बॉटम के फिफ्टी टू परसेंट लोग हैं ना या फिफ्टी परसेंट लोग हैं वो क्या केवल एट पॉइंट फाइव परसेंट वेल्थ रखते हैं। तो इतनी ज़्यादा इनइक्वालिटी है। तो ये रिपोर्ट ओवरऑल हमें ये बात करती कहती है और यही एग्जाम में पूछा जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। तो नेक्स्ट इंडेक्स क्या होगा, सेकंड नंबर का देखो हमारा क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, यह है एशिया पावर इंडेक्स। जो एशिया पावर इंडेक्स इसको रिलीज कौन करता है, लोई इंस्टीट्यूशन, लोई इंस्टीट्यूशन इसको रिलीज करता है मेरे प्यारे दोस्तों। हैं असेसनिंग द रिसोर्स, कि भाई कोई कंट्री में कितने रिसोर्स है, उन रिसोर्सों का कितना इस्तेमाल कर कर वो अपनी कैपेबिलिटियों को इम्प्रूव करते हैं, तो इससे वो इन्फ्लुएंस होती है किसकी, किसी कंट्री की रैंक। तो इसमें सबसे ऊपर कौन है मेरे प्यारे दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका सबसे ऊपर है, दूसरे नंबर पे चाइना है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। और जो चौथे नंबर पे है, चौथे नंबर पे क्या होगा, चौथे नंबर पे कौन होगा, तीसरे नंबर पे रशिया है, और चौथे नंबर पे कौन होगा, इंडिया। इस रिपोर्ट के हिसाब से India ranked fourth most powerful country on the measuring of economic capabilities, economic capabilities, साथ ही साथ मिलिट्री कैपेबिलिटीज और रिजिलेंसी एंड कल्चरल इन्फ्लुएंस, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। आ जाओ अब नेक्स्ट इन, तो मेरे प्यारे दोस्तों अब आ जाओ तीसरे नंबर पे कि भाई world wide cost of living report 2021। तो भाई जो ये रिपोर्ट है कौन पब्लिश करता है, ई आई यू यानी economist intelligence unit, economics intelligence unit इसको पब्लिश करता है मेरे भाई दोस्तों। ये रिपोर्ट है जो हमारी कितनी सिटियों की आती है, 173 कंट्री की आती है मेरे भाई। और उसके साथ साथ इसमें पहले नंबर पे कौन था, तल अवीव, तल अवीव किस कहाँ है? इजराइल में है। कहाँ पर है? इजराइल में। ये फर्स्ट पोजीशन पे है जो सबसे महँगी सिटी है। इस इंडेक्स में क्या होता है कि जो चीपेस्ट सिटी है और जो हाईएस्ट मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है उनके रिपोर्ट ये रिलीज करता है। कौन करता है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस। और इसके साथ साथ सेकंड नंबर पे कौन आती है? पेरिस वाले आते हैं और सिंगापुर वाले आते हैं। ये दोनों एक साथ ही दूसरी पोजीशन पे हैं। उसके साथ साथ जो इंडिया की अहमदाबाद है ना, अहमदाबाद, अहमदाबाद जो अहमदाबाद गुजरात में है ना सिटी, वो सबसे चीपेस्ट सिटी है इंडिया में। किसके लिए? The top ten cheapest city of survive live के लिए, यानी टू लीव के लिए इंडिया में सबसे टॉपेस्ट सिटी है अहमदाबाद गुजरात में, ठीक है ना। और इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों, वो जो सबसे चीपेस्ट इन द वर्ल्ड है वो कौन सी है? जो कौन सी है सबसे चीपेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में है? सीरिया, सीरियास डेमस्कस। ये जो कंट्री है ना, सबसे सिटी है जो, सॉरी, सबसे चीपेस्ट सिटी है मेरे प्यारे दोस्तों वर्ल्ड की, ठीक है ना। कौन सा? सीरियास डेमस्कस, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। नेक्स्ट इंडेक्स नंबर फोर। तो मेरे प्यारे दोस्तों नंबर फोर पे हम किसकी बात करने जा रहे हैं अभी? वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटरी रिपोर्ट के बारे में। कौन सी? वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटरी रिपोर्ट के बारे में 2021 के बारे में। ये कौन सा एडिशन था इसका? टेंथ वा एनिवर्सरी एडिशन था, ठीक है ना। इसको पब्लिश कौन करता है? सबसे पहले इसको पब्लिश करता है क्या? इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस, यानी आई सी आई सी ए। और इसके साथ साथ इसको कोऑपरेशन किसके साथ रहती है? E U R I C S E. इसकी फुल फॉर्म क्या है? Europe, European research institution on, on cooperative and social enterprises. क्या? सोशल इंटरप्राइजेस, ये इसकी फुल फॉर्म होती है मेरे प्यारे दोस्तों। क्या? European research institution on cooperative and social enterprises, ये दोनों मिलकर इसको पब्लिश करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों इसमें इंडिया की पोजीशन क्या है? इसमें क्या है, जो अपनी एक कोऑपरेटिव है ना, क्या है? इंडियन फार्मर फर्टिलाइजर इंडियन फार्मर कौन सी? फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव लिमिटेड। ये फर्स्ट रैंक पे है मेरे प्यारे दोस्तों। कितने रैंक पे है ये? फर्स्ट रैंक पे, यानी I F F C O, ये कोऑपरेटिव इंडिया की हैज रैंक्ड नंबर वन कोऑपरेटिव, कितनी में से? टॉप थ्री हंड्रेड में से। तो ये रिपोर्ट हमको ये बताती है कि भाई इंडिया की जो है ना I F F C O पहले नंबर पर है टॉप थ्री हंड्रेड कोऑपरेटिव में से। ठीक है ना मेरे प्यारे दोस्तों, ये रिपोर्ट हमको ये बताती है। नेक्स्ट रिपोर्ट, तो मेरे प्यारे दोस्तों नंबर पाँच पर हम बात करने जा रहे हैं किसके बारे में। पांचवें इंडेक्स क्या है? Global brave bravery risk rank 2021। इसके तहत सबसे पहले इसको कौन पब्लिश करता है? इसको मेरे भाई पब्लिश करता है कौन? Anti brave anti bribery standard setting organisation track. कौन? ट्रैक। ये इसको रिलीज करता है किसको? Global bravery risk ranking index को। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, जो इसमें इंडिया की पोजीशन है फ़िलहाल क्या है? इंडिया की पोजीशन 2021 के अभी तक के लिए 82 पोजीशन है, जो काफ़ी इम्प्रूव है अपनी नाइबर कंट्रियों से। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि अपनी नाइबर की कंट्रियों की जो हालत है ना वो इतनी ख़राब है, इतनी वर्स है कि देखो कि India is a much better place amongst its neighbour when it's comes to the bribery risk with the Pakistan rank this and Bangladesh this and Nepal this and Sri Lanka 92 and Afghanistan this. ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट इंडेक्स। नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्तों छठे नंबर पे हम किसकी बात करने जा रहे हैं? Air quality and pollution city ranking के बारे में। ये I Q air इसको रिलीज करता है। ये कौन किस देश से बेस्ड है? स्विट्जरलैंड से बेस्ड है मेरे प्यारे दोस्तों। ये किस कौन सी कंट्री से? Switzerland, Switzerland based climate group है जो ये पब्लिश करता है I Q air. इसमें दिल्ली है ना जो most pol most populated city in the world. कितने पॉइंट दिए गए इसमें? 556, ठीक है ना। उसके बाद मुंबई, उसके बाद कोलकाता मुंबई को दिए गए हैं ए I Q point में कितने? 177 मुंबई को दिए गए, कोलकाता को दिए गए, और 169 किसको दिए गए हैं? किसको दिए गए हैं भाई? मुंबई को। उसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों इसके बाद लाहौर का पाकिस्तान, ठीक है ना। और तो सातवीं रिपोर्ट, तो हमारी सातवीं रिपोर्ट क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? यू एन ई पी यानी सस्टेनेबल Sustainable urban cooling index कौन सा? 2021। अब मेरे प्यारे दोस्तों ये बताओ यूएनई क्या है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट इंडेक्स है। ये है हमारा क्या? United Nation Environment Programme. Publish the report, title क्या है? Sustainable, sustainable urban cooling index. ठीक है ना मेरे प्यारे दोस्तों, 2021। तो मेरे प्यारे दोस्तों it was launched at ongoing UN climate conference, यानी कोप 26 में इसको लॉन्च किया गया। किया किसके लिए? बाय द कूलिंग कोलेशन और UNEP and RMI the जो ये सारा है ना, इनके सारे कोलेशन से ये ऑर्गेनाइजेशन, ये इंडेक्स बनाया जा रहा है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, इसके साथ साथ जो mission innovation and the cooling calibration. और मेरे प्यारे दोस्तों इसके की पॉइंट क्या है? Preparing on the climate zone, the urban heat island effect on rising the urban temperature as much as 5 degree compare with the किससे सराउंडिंग रूलिंग एरियाज। अर्बन का जो टेम्परेचर है मेरे प्यारे दोस्तों, क्या रिपोर्ट कर रही है कि 5 डिग्री टेम्परेचर ज़्यादा है कंपेयर टू द जो गाँव के एरियो से, ये रिपोर्ट हमको कहती है। इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों जो अर्बन पॉपुलेशन है ना, वो अर्बन पॉपुलेशन है, इसके साथ साथ मेरे प्यारे दोस्तों ये रिपोर्ट हमें क्या बताती है, जो कि अर्बन पॉपुलेशन है ना, urban population, urban population average temperature गर्मी में कितना रहता है? 35 डिग्री से माना जाता है, ऊपर माना जाता है भाई एवरेज से कम है, और इससे नीचे माना जाता है एवरेज से ज़्यादा है। तो ना इसका इम्पैक्ट अर्बन पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि टेम्परेचर ना 35 डिग्री से ज़्यादा ही रहता है आजकल। क्या है ना, accepted to increasing by the कितना रिकॉर्ड माना गया है कि 800% ज़्यादा ही माना गया है, जिससे क्या हो रहा है कि जो ना 1.6 बिलियन पीपल इफेक्ट हो रहे हैं। कब तक? बाय द 2020, बाय द 2050 तक। ठीक है ना मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें क्या है, अर्बन पॉपुलेशन होती है, इसमें अर्बन पॉपुलेशन में क्या है, इसमें हाई टेम्परेचर का जो शहरों में लोग रहने वाले हैं उन पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है कि भाई इसमें बताया गया है रिपोर्ट में जो 35 डिग्री टेम्परेचर है ना वो 800% इंक्रीज कर जाएगा किस टाइम तक, 2050 तक, जो कि हमारे 1.6 बिलियन पीपल को काफ़ी इम्पैक्ट करेगा। तो ये रिपोर्ट हमें ये सब बताती है जो काफ़ी डरावना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये इंडेक्स हमें ये बताता है। नेक्स्ट इंडेक्स, तो मेरे प्यारे दोस्तों, तो आठवें इंडेक्स की हम डिस्कशन करेंगे। आठवें इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 71, जिसका नाम है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स। जो ग्लोबल फूड इंडेक्स है इसमें इंडिया की रैंक है 71, और कितने टोटल नेशन होते हैं इसमें? 113 नेशन होते हैं, ठीक है ना। उनमें से इकहत्तरवीं कौन करता है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स को? इसको पहले तो कंस्ट्रक्ट किया जाता है लंदन बेस इकोनॉमिक्स इम्पैक्ट द्वारा। स्पॉन्सर कौन करता है इसको भाई? स्पॉन्सर करता है कोटिवा एग्री साइंस द्वारा, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ये इसको पब्लिश करती है। तो अपना नेक्स्ट इंडेक्स क्या आ गया अभी? अब मेरे प्यारे क्या है ये, ये क्या है? ये है भाई साहब आपका world justice project rule of law index. तो मेरे प्यारे दोस्तों ये किस बेस्ड है? ये वेसिंग, वाशिंगटन डीसी बेस है, इसको ये रिलीज करता है। इसमें क्या होगा कि the world leading source for original and independent data on the rule of law, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। इसमें क्या है कि भाई the rule of index 2021 India की रैंक कितनी है? 79। कौन पब्लिश करता है उन्हें पता लग गया। टॉप कौन कर रहा है इसमें? इसमें टॉप कर रहा है डेनमार्क, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। इन बातों का इसमें बस ध्यान रखना है, आपका क्लियर हो जाएगा ये चीज़ें, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। शॉर्ट फॉर्म इसकी डब्ल्यू जेड पी यानी वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। नेक्स्ट इंडेक्स, तो मेरे प्यारे दोस्तों अब हम बात कर रहे हैं किस पे? नंबर 10 इंडेक्स पे, यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021। जो इंडिया की पोजीशन है काफ़ी वर्स है भाई, कितने पर चले गए? इतने पे, यानी 101 पे, बिहाइंड द पाकिस्तान और बांग्लादेश और नेपाल के भी। देख लो भाई इतना बुरा हाल है इंडिया का। तो इसको पब्लिश कौन करता है? इसको पब्लिश करता है भाई कौन? जर्मन ऑर्गेनाइजेशन वेट हंगर हिप और इसके साथ साथ एरिश एड एजेंसी है एक, दोनों मिलकर इसको पब्लिश करते हैं मेरे भाई। तो इस रिपोर्ट में कौन सा एडिशन था इस रिपोर्ट का? सिक्सटीन्थ एडिशन था, ये सोलहवां एडिशन था, जिसको हर साल पब्लिश किया जाता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स को, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की पोजीशन धीरे धीरे स्लिप आउट होती जा रही है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। इसका कैसे इवेल्युएट कर रहे हैं कि वो इंडिया की पोजीशन ज़्यादा ज़्यादा स्लिप आउट होती जा रही है। इंडिया स्कोर दिया उन्होंने 27.5, जो लिस्ट में ना सीरियस कैटेगरी में आता है। किस कैटेगरी में आता है? सीरियस कैटेगरी में आता है। और क्या कारण बताया है कि जो 75% है ना वो फिर child wasting which is the highest rates among all the world in a global hunger index report में जो चाइल्ड वेस्टिंग है ना वो सबसे ज़्यादा आ रही है कि बच्चे खा तो रहे हैं लेकिन उनमें ना न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता बच्चों को, वो होती है चाइल्ड वेस्टिंग। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस नोट्स के साथ हम ये वीडियो समाप्त करते हैं और हमारे top 10 index October to till now तक कंप्लीट होते हुए। जय हिंद, वंदे मातरम।